Hello viewers, welcome to my YouTube channel paramount English study with Rajan sir. जैसा कि आप लोग ये पहले से ही जान रहे हैं, और जब आप लोगों का एग्ज़ाम के बाद इंटरव्यू होना था और ये कोविड नाइन्टीन उसी में स्टार्ट हुआ, तो हम सभी लोगों से यही अपील किए थे कि आप लोग यदि राजकीय एल टी ग्रेड में सेलेक्ट हो गए हैं या कहीं और पर भी सेलेक्ट हो गए हैं तो आप लोग यहाँ पर राज माध्यमिक में इंटरव्यू ना दें, जिससे कोई समस्या आगे ना आवे। आज वो समस्या अगर आई है तो उसके पीछे दो रीज़न है। एक तो उसमें काफ़ी लंबा समय हुआ, लंबित हुआ, पेंडिंग में हुआ, जिससे अभ्यर्थी ये कंफ्यूज रहे कि यदि हम यहाँ पर इंटरव्यू नहीं देते हैं तो आगे पता नहीं क्या प्रोसेस होगा, कब तक हम लोगों का चयन होगा। तो वो लोग भी ऐसे थे जिनकी इच्छा थी कि वो सीट को छोड़ दें, वो चाहते भी थे। हमने बहुत लोग बार बार अपील भी किया वीडियो के थ्रू जो है, हमेशा इस चीज़ को रखा सामने, और लोग कई लोगों ने हमको आश्वासन दिया, बताया भी, और कई लोगों ने छोड़ा भी। लेकिन जो सबसे ज़्यादा एडवांटेज मिलने को है वो जो सोशल साइंस वालों को है। सोशल साइंस में जैसा कि आया है कि उसमें कई लोगों ने इंटरव्यू अभी छोड़ा है। जैसे बाराबंकी के देख लीजिए, डॉक्टर रिपुदमन सिंह जी ने और उनकी जो है संदीप यादव जी ने, यहाँ तक कि संदीप यादव जी की मिसेज जो है मनीषा जी, उन लोगों ने भी जो है इंटरव्यू जो है यहाँ पर जो सोशल साइंस का होना है उसको उन्होंने विड्रा किया है, छोड़ दिया है। तो ऐसे ही और अभ्यर्थी भी हैं जिन लोगों ने सोशल साइंस का इंटरव्यू छोड़ा है। अब वो इसका एडवांटेज सोशल साइंस वाले लोगों को मिल जाएगा। उन लोगों ने कहा कि हम लोग के पास एक जॉब है, हम चाहते हैं कि और जो बेरोज़गार है उनको भी नौकरी मिल जाए, यानी कि हर सीट पर एक व्यक्ति के लिए एक नौकरी सुनिश्चित हो जाए। ये बहुत अच्छा पहल है, बहुत अच्छा कदम स्टेप है। ऐसे लोगों को हार्टली थैंक्स। और हम सभी अभ्यर्थियों के तरफ से, जो अभ्यर्थी बेरोज़गार भाई हैं और जो अभी तक इसमें इंटरव्यू देने के लिए माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में जा रहे हैं, उन सभी की तरफ से हम उन लोगों को जिन्होंने अपना इंटरव्यू अपनी इच्छा से छोड़ा है, उन लोगों के लिए जो उनके भाई साथी हैं जो सेलेक्ट हो सकें, ऐसे लोगों को हम हृदय से आभारी हैं उनके। और इस चैनल के थ्रू भी हम उनको पूरी तरह से यहाँ से उनके ग्रेटफुल हैं, थैंकफुल हैं कि उन लोगों ने इस अपील को सुना, समझा, रियलाइज़ किया और सबसे बड़ी बात है उसको अमल किया और उन्होंने उसको करके दिया। ये बहुत बड़ी बात होती है। तो ये एडवांटेज देखने को मिला। अगर यही चीज़ कहीं पहले हुआ होता और सब्जेक्ट में भी हो गया होता तो इसका एडवांटेज आज सबको मिल गया होता। आज लोगों को जो वेटिंग लिस्ट के लिए वेट करना पड़ रहा है, लोगों के मन में कन्फ्यूजन आता है कि होगा कि नहीं, वेटिंग लिस्ट आएगा कि नहीं, ये कंडीशन ही नहीं बनती। क्यों? क्योंकि पूरी सीट वैकेंट हो जाती और आराम से जो है मेरिट निकाला जाता और उसके बाद लास्ट तक आज जो लोग इधर बाहर हो गए हैं वो सब फ्रेश सिलेक्शन में चले गए होते, आज सबको ज्वाइनिंग मिल गई होती, सब लोग कहीं ना कहीं जॉब करते हुए दिखाई पड़ते।
लेकिन आज उनके नाते ये सारी कंडीशन बन गई, सब काफ़ी समय लंबा होता गया, लोग कंफ्यूज रहे। तो ऐसा नहीं है कि लोग चाहते नहीं थे, बहुत ऐसे अभ्यर्थी रहे जो अच्छी जगह पर सिलेक्ट हैं और वो चाहते भी थे कि हम इस सीट को छोड़ दें, लेकिन ऐसा कन्फ्यूज़न बना रहा लंबे समय तक कि वो डिसाइड नहीं कर पाए। ऐसी भी बात हम लोग, हमारी कई लोगों से हुई। तो ये सब रीज़न रहा। कुछ तो डिग्री कॉलेज में गए, कुछ राजकीय में गए। अब क्या है कि मोस्टली लोग जो है इसी में आ रहे हैं, माध्यमिक में ही चले जा, अब मोस्टली अब कुछ लोग जो है अभी यहाँ माध्यमिक में भी आना शुरू कर दिए हैं, कुछ सीटें यहाँ भी चली गई हैं। तो सीट की संख्या जो होती अब डे बाय डे कम होती जा रही है, लेकिन थोड़ा सा लाभ किसको मिल रहा है? सोशल साइंस वालों को मिल रहा है। अगर ऐसा मुहिम रहा तो मोस्टली लोग, हमको लगता है कि अगर ऐसी संख्या जैसे आ रही है, अगर ये कंटिन्यू बना रहा तो एक अच्छी संख्या लाभ एडवांटेज जो है मिल जाएगा। क्योंकि जब इंटरव्यू नहीं देंगे तो उनका फाइनल रिजल्ट काउंट नहीं किया जाएगा। उसके बाद ऑटोमेटिक जो है जितने भी नीचे वाले मेरिट वाले हैं वो सबको पूरा बढ़िया चांस, अच्छा चांस मिल जाएगा। बहुत अच्छा स्टेप है, पहल है और एक तरह से लोगों के ह्यूमैनिटी में ये कारगर कदम हम कह सकते हैं। तो इन सब के लिए निश्चित रूप से चैनल आपका बहुत ही आभारी है कि आप लोगों ने हमारे उस अपील को समझा, एक्सेप्ट किया, रियलाइज़ किया और उस पर अमल किया। और रिजल्ट की बात है टीजीटी पीजीटी की, तो वो आपको जैसे ही जानकारी मिलती है आपको बताएंगे। कुछ रिजल्ट के बारे में बताए थे ना, पीजीटी आपका रिजल्ट आर्ट का वो 25 मार्च तक चांस था आपका, तो अभी भी बना हुआ है चांस। और इसमें एक सिविक्स बालिका का रिजल्ट पीजीटी का है वो रिजल्ट। कॉलेज अलॉटमेंट आपको हम बताए थे कि आपका 22 23 24 तक आने का चांस है। सबसे ज़्यादा चांस हमको 23 को मार्च को है कि आपका जो है कॉलेज अलॉटमेंट हिंदी का टीजीटी और पीजीटी दोनों एक साथ ही जारी होने का चांस बना हुआ है, वो आ जाएगा, पूरा चांस है। और कुछ आपको इससे रिलेटेड है न्यू एडवर्टीजमेंट से, तो उसमें आप लोग विज्ञापन आया है, सावधानीपूर्वक बार बार हम कह रहे हैं कि उसको अप्लाई करिए, ध्यान से कीजिए और अपने वर्क को, अपने प्रिपरेशन को बनाए रखिए। बाकी जो चीज़ें हैं, जो जानकारी हमको मिल पाती है बोर्ड्स के द्वारा या कोर्ट के द्वारा, वो आप तक हम अवश्य पहुंचाएंगे। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत thanks. Have a nice day.